NCERT की पाठ्यपुस्तक के फर्स्ट चैप्टर का बारहवीं EXAMPLE देखिए कि कोई विद्युत क्षेत्र धनात्मक अक्ष के लिए धनात्मक अक्ष दिशा में एक समान है तथा उसी परिमाण के साथ परंतु ऋणात्मक अक्ष के लिए ऋणात्मक अक्ष दिशा में एक समान है। इस लाइन का मतलब समझ लीजिए कि यदि हम धनात्मक अक्ष अक्षिस की ओर चलते हैं तो विद्युत क्षेत्र धनात्मक अक्ष अक्षिस दिशा में है, ऋणात्मक अक्ष अक्षिस की बात करते हैं तो ऋणात्मक दिशा में विद्युत क्षेत्र एक समान है, दोनों का परिमाण समान है, डायरेक्शन विपरीत है। देखिए यह दिया गया है कि 200 न्यूटन प्रति कूलाम का विद्युत क्षेत्र है जबकि अक्ष ग्रेटर देन जीरो तथा अक्ष ई बराबर माइनस में 200 न्यूटन प्रति कूलाम जबकि अक्ष लेस देन जीरो। 20 सेंटीमीटर लंबे 5 सेंटीमीटर त्रिज्या के किसी लंबवर्तीय सिलेंडर का केंद्र मूल बिंदु पर है तथा इस अक्ष, अक्ष, अक्ष के इस प्रकार अनुदिश है कि इसका एक फलक जो चित्र में दिखाया गया है उसके अकॉर्डिंग अक्ष इक्वल टू प्लस दस सेंटीमीटर पर और दूसरा जो फलक है वो माइनस दस सेंटीमीटर पर है। ये हमें बता रखा है कि वर्ताकार फलक हैं, एक तो है प्लस दस सेंटीमीटर पर, एक है माइनस दस सेंटीमीटर पर, और इसका जो मूल बिंदु है वो इस सिलेंडर की अक्ष पर मौजूद है, इसके केंद्र पर मौजूद है। हमें इसमें पूछा है कि प्रत्येक चपटे फ्लक्स से गुजरने वाले नेट बहिर्मुखी फ्लक्स कितना है। ये इस फ्लक्स से कितना गुजर रहा है, इस वर्ताकार फ्लक्स से कितना गुजर रहा है, ये पूछा है। बी पार्ट में हमें पूछा है कि सिलेंडर के पार्श्व से गुजरने वाला फ्लक्स कितना है। ये जो वक्राकार फलक है इससे गुजरने वाला विद्युत फ्लक्स कितना है वो हमें पूछा है। सी पार्ट में सिलेंडर से गुजरने वाला नेट बहिर्मुखी फ्लक्स कितना है। टोटल बहिर्मुखी फ्लक्स, बहिर्मुखी का मतलब है बाहर निकलने वाला, तो बाहर निकलने वाला टोटल जो नेट फ्लक्स है, नेट का मतलब है कुल, कुल फ्लक्स कितना होगा। इसका मतलब हो गया कि इन दोनों वृत्ताकार भागों से और इस वक्राकार भाग से जितना भी फ्लक्स गुजरता है वही नेट बहिर्मुखी फ्लक्स होगा। अर्थात ए पार्ट का जो आंसर है और बी पार्ट का जो आंसर है उनका योग कर देंगे तो सी पार्ट का आंसर आ जाएगा। सिलेंडर के भीतर नेट आवेश कितना है, टोटल जो आवेश इस सिलेंडर में मौजूद है वो हमें चौथे पार्ट में ज्ञात करना है। एक एक करके इन सब की वैल्यू यहाँ पर हम फाइंड आउट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं इस वर्ताकार भाग का क्षेत्रफल। वर्ताकार भाग का जो क्षेत्रफल है वो कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. जो पाई है उसकी वैल्यू तीन पॉइंट एक चार, आर का जो मान है वो है पाँच सेंटीमीटर, तो पाँच गुणा दस की घात माइनस दो का स्क्वायर। तो यहाँ से तीन पॉइंट एक चार, पाँच का स्क्वायर करेंगे पच्चीस गुणा दस की घात माइनस चार मीटर स्क्वायर।
इसकी घात माइनस चार मीटर स्क्वायर। तो ये हमारे पास में क्षेत्रफल आ चुका है इस वृत्ताकार भाग का। अब हम इस वृत्ताकार भाग के अंदर से गुजरने वाला टोटल जो फ्लक्स है वो देख लेते हैं। पहले जो राइट साइड के अंदर फ्लक्स है, वृत्ताकार फ्लक्स, उसमें से गुजरने वाला फ्लक्स देख लेते हैं। उसको हमने फाई आर से लिखा है, उसकी वैल्यू होती है ई इंटू एस के इक्वल। यहाँ पर जो विद्युत क्षेत्र है वो हमें दे रखा है 200, 200 हमें बता रखा है। एस की वैल्यू है वो दे रखी है तीन पॉइंट एक चार गुणा दस की पच्चीस गुणा दस की घात माइनस चार। तो जब इसको हम कैलकुलेट करते हैं तो देखिए क्या मिल रहा है, दो जीरो से ये दो पॉइंट हट जाएगा, दो को इस पच्चीस से गुणा करेंगे पचास आ जाएगा, तो तीन सौ चौदह गुणा में पाँच गुणा दस की घात माइनस तीन रह जाएगा। और जब यहाँ से हम इसको और कैलकुलेट करते हैं तो तीन सौ चौदह को गुणा करेंगे पाँच से तो ये हमारे पास में आ जाएगा पंद्रह सौ सत्तर, और तीन संख्या पहले पॉइंट पुट कर देंगे तो एक पॉइंट पाँच सात आ जाएगा न्यूटन इंटू मीटर स्क्वायर प्रति कुलाम। ये आ गया है इसके राइट फ्लक्स से गुजरने वाला विद्युत फ्लक्स। अब हम ज्ञात करेंगे जो लेफ्ट वाला फ्लक्स है उसमें से कितना फ्लक्स गुजर रहा है, मतलब इसमें से कितना फ्लक्स गुजर रहा है। इसके लिए हम phi L equal to E into S, यहाँ पर ई का मान माइनस में दो सौ है और क्षेत्रफल सदिश भी उधर ही है, दोनों के बीच का कोण है। देखिए यदि यहाँ पर जो विद्युत क्षेत्र है वो उधर, क्षेत्रफल सदिश है वो भी उधर, दोनों के बीच का कोण जीरो हो जाएगा। कुल मिलाकर यहाँ पर यदि ई का परिमाण लें, एस का परिमाण लें, तो दोनों के बीच का कोण जीरो होगा। और या आप कर सकते हैं इधर विद्युत क्षेत्र है, क्षेत्रफल सदिश इधर है, दोनों एक दूसरे की विपरीत दिशा में, तो नेगेटिव साइन पॉजिटिव हो जाएगा। तो यहाँ पर ई की जो वैल्यू है वो है 200। जब आप माइनस दो सौ यदि यहाँ पर पुट करें तब इन दोनों के बीच का एंगल आपको इंक्लूड करना है। और यदि आप यहाँ पर इसका परिमाण पुट करें, एस का भी परिमाण पुट कर लीजिए, तो एस के परिमाण है तीन पॉइंट एक चार गुणा दस की घात पच्चीस गुणा दस की घात माइनस चार। तो जब आप कैलकुलेशन करेंगे तो सेम वैल्यू प्राप्त होने वाली है, one point five seven into ten the power one point five seven newton into metre square प्रति कुलाम प्राप्त हुई है। ये था पहला पार्ट, ए पार्ट। अब आप देखिए बी पार्ट। बी पार्ट का मतलब है कि इस बेलन के वक्र भाग से गुजरने वाला, पार्श्व से गुजरने वाला सिलेंडर, सिलेंडर के पार्श्व भाग से, पार्श्व भाग से पारित फ्लक्स, पारित फ्लक्स कितना होगा? तो पारित फ्लक्स फाई इक्वल टू देखिए कितना होगा। यहाँ से सिलेंडर के पार्श्व भाग से गुजरने वाला नेट फ्लक्स, तो इस वाई दिशा में और जेड दिशा में विद्युत क्षेत्र है ही नहीं, विद्युत क्षेत्र सिर्फ अक्ष दिशा में है। अक्ष दिशा में विद्युत क्षेत्र होने के कारण से इस वक्र भाग से विद्युत फ्लक्स पारित ही नहीं होगा। तत्पश्चात इससे संबंधित जो विद्युत फ्लक्स है वो शून्य होगा, जीरो होगा। अब हम चलते हैं सी पार्ट की ओर, तीसरे पार्ट की ओर। तीसरे पार्ट में हमें पूछा है कि सिलेंडर से गुजरने वाला नेट बहिर्मुखी फ्लक्स, नेट बहिर्मुखी फ्लक्स दो तो इन वर्ताकार भागों में से, एक इस वक्र भाग में से गुजरने वाला फ्लक्स होगा। तो कुल जो विद्युत फ्लक्स है वो कितना होगा? कुल फ्लक्स देखिए, कुल फ्लक्स हो जाएगा लेफ्ट वाले और राइट वाले phi R plus phi L plus ये फाई, तो कुल विद्युत फ्लक्स हमारे पास में निकल कर आ रहा है। फाई आर की value one point five seven plus one point five seven plus zero, तो three point one four newton into metre square पर कुलाम हमारे पास में कुल फ्लक्स आ जाएगा। डी पार्ट देखिए आप, डी पार्ट में हमें पूछा है कि सिलेंडर के भीतर नेट आवेश कितना है, कुल आवेश कितना है। तो नेट आवेश हम गाउस के नियम की सहायता से ज्ञात करेंगे। नेट आवेश समेशन Q इक्वल टू हमारे पास में आ जाएगा phi into epsilon naught, phi into epsilon naught. Phi की जो वैल्यू है वो है तीन पॉइंट एक चार और एप्सिलॉन नॉट की जो वैल्यू है वो है आठ पॉइंट आठ पाँच चार गुणा दस की घात माइनस बारह। और जब हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो हमें वैल्यू मिलेगी दो पॉइंट सात आठ गुणा दस की घात माइनस ग्यारह कुलाम। तो दोस्तों ये था हमारी पाठ्यपुस्तक का बारहवां एग्जाम्पल।